Hello friends, welcome to high study. आज 2 अक्टूबर है और 2 अक्टूबर को भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का जन्म होता है। तो आज उनके जन्म दिवस पर हम लोग महात्मा गांधी और गांधी युग से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे के सारे कवर करेंगे। और ये हमारी मॉडर्न हिस्ट्री का एक ऐसा चैप्टर है, ऐसा टॉपिक है जहाँ से आप लोगों को हर एक एग्ज़ाम में कोई ना कोई एक या दो क्वेश्चन डायरेक्टली महात्मा गांधी से रिलेटेड पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे कवर करेंगे एमसीक्यू की फॉर्म में, एंड कुछ क्वेश्चन हम लोग वन लाइनर की फॉर्म में भी शुरू करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। ये हमारे राष्ट्रपिता जी महात्मा गांधी जी, तो इनके बारे में कुछ बेसिक फैक्ट देख लेते हैं। पहले नाम क्या था इनका? महात्मा गांधी जी था। और पूरा नाम पूछे तो क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी इनका पूरा नाम था। जन्म होता है इनका 2 अक्टूबर 1869 को। और ये शहीद कब होते हैं? 30 जनवरी 1948 को ये शहीद होते हैं। और जन्म स्थान इनका कहाँ था? पोरबंदर, गुजरात में। उसके बाद पिता का नाम क्या था? करमचंद गांधी जी था। और माता का नाम क्या था इनकी? पुतली बाई था। और जीवन साथी जो इनकी पत्नी थी उनका नाम कस्तूरबा गांधी था। और बच्चों के नाम क्या थे? तो इनके चार बच्चे थे, हरीलाल, मणिलाल, रामदास और देवदास, चार बच्चे थे। लेकिन जमनालाल बजाज जो खजांची थे कांग्रेस के, आईएनसी के, तो उन्हें इन्होंने अपने पांचवें पुत्र की उपाधि दी थी जमनालाल बजाज को। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद शिक्षा अट्ठारह सौ सतासी में ये पढ़ने के लिए जाते हैं और अट्ठारह सौ इक्यानवे में ये वापस लौटते हैं इंडिया में, इंग्लैंड से। तो ये थे इनके बारे में बेसिक फैक्ट। उसके बाद आप लोग मेरे बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं। मेरा नाम दीपक कुमार है। बहुत सारे एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, GATE, technical, non technical, UPPCS, RO वाला और SSC CGL, final selection CGL 2022 में as a postal assistant and railway NTPC में एज ए गुड्स गार्ड। तो चलिए आप लोग एक एक करके सारे के सारे एमसीक्यू देख लेते हैं। गुजराती भाषा में लिखी गई महात्मा गांधी की आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग एक कहानी है, इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो इसका जो अंग्रेजी में अनुवाद किया था ये किया था इनका महादेव देसाई ने। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे हैं? तो गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे हैं? तो, तो 21 साल रहे हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, 23 नवंबर 1919 को दिल्ली में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये अध्यक्षता की थी गांधी जी ने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अमेरिकन गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो अमेरिकन गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये जाता, जाना जाता है मार्टिन लूथर किंग को। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा, option B Martin Luther King. अब इसमें एक ऑप्शन दिखाई देगा आप लोगों को, नेल्सन मंडेला। ये जो नेल्सन मंडेला है इनका जन्म होता है 18 जुलाई को और 18 जुलाई को इनका जन्म दिवस होता है। तो इनके बारे में आप लोगों को याद रखना है, ये इन्हें साउथ अफ्रीका का गांधी बोलते हैं। साउथ अफ्रीका मीन्स दक्षिण अफ्रीका का गांधी किसे बोला जाता है? नेल्सन मंडेला को बोला जाता है। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उसके बाद नेक्स्ट आता है, किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताया था? तो किस घटना के बाद ये बताया था आप लोग? ऑप्शन ए चोरा चोरी कांड, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा।
उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जो नैतिक दृष्टिकोण से गलत है वह राजनीतिक दृष्टिकोण से कभी सही नहीं हो सकता। इस सिद्धांत के प्रबल समर्थक कौन थे? तो इसके सिद्धांत के तो प्रबल समर्थक थे हमारे महात्मा गांधी जी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? तो पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो कलकत्ता अधिवेशन था 1901 का, इस अधिवेशन में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी ये भी आप लोगों से पूछा जाता है, दिनेश वाचा। तो दिनेश वाचा के द्वारा इस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी, कलकत्ता में हुआ था और ईयर था आप लोगों का 1901। मोस्ट इंपोर्टेंट ऑप्शन है इसका सही होगा। उसके बाद आता है महात्मा गांधी को केसर हिंद की उपाधि 1915 में किसने दी थी? तो ये थी ब्रिटिश सरकार के द्वारा। ऑप्शन ए इसका सही होगा। महात्मा गांधी ने ट्रस्टशिप के सिद्धांत को कहाँ दिया था? तो महात्मा गांधी जी ने ट्रस्टशिप का जो सिद्धांत है ये दिया था इन्होंने पटेल नगर। ऑप्शन बी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, गांधी जी ने अपने दो फेफड़ों के रूप में निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया है? तो गांधी जी ने किसे अपने दो फेफड़े बताया है? तो सत्य और अहिंसा को गांधी जी ने अपने दो फेफड़े बताया। ऑप्शन ए इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या था? तो इनका पूरा नाम था मोहनदास करमचंद गांधी, इनका पूरा नाम था। ऑप्शन सी इसका सही होगा। महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1869 को महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। ऑप्शन बी इसका सही होगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पर, महात्मा गांधी जी की माता का नाम क्या था? तो माता का नाम था इनका पुतली बाई। ऑप्शन ए इसका सही होगा। महात्मा गांधी जी के पिता का नाम क्या था? तो करमचंद गांधी जी इनके पिता का नाम था। ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, महात्मा गांधी जी का जन्म किस राज्य में हुआ था? अगर पूछे राज्य में तो राज्य हो जाएगा आप लोगों का गुजरात। उसके बाद नेक्स्ट आता है, गांधी जी को केसर हिंद पुरस्कार किस आंदोलन के द्वारा के दौरान दिया गया था? तो ये था आप लोगों का असहयोग आंदोलन। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया मनाया जाता है आप लोगों का 2 अक्टूबर को, जिस दिन गांधी जी का जन्म होता है उसी दिन मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में सबसे पहले भाग लिया था? तो ये था दूसरा सम्मेलन जिसमें गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है, महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों ने दांडी मार्च कब शुरू किया था? तो ये शुरू किया था 12 मार्च को शाम को 6 बजे और 6 अप्रैल तक चला था। गांधी जी और उनके 78 सहयोगियों के साथ टोटल 378 किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल की गई थी। और ये शुरुआत होती है आप लोगों के जो गांधी का जो साबरमती आश्रम है अहमदाबाद से, वहाँ से लेकर के दांडी जगह पड़ती है आप लोगों की, वहाँ तक ये आंदोलन चलाया गया था। और वहाँ पहुँचकर सिर्फ और सिर्फ एक मुट्ठी भर नमक उठाकर ही महात्मा गांधी जी ने ये रूल, ये जो रूल था कि सिर्फ और सिर्फ अंग्रेज़ ही नमक का प्रोडक्शन कर सकते हैं, उसको ख़त्म किया था, उसको ब्रेक किया था रूल को, और सिर्फ मुट्ठी भर नमक उठाया था वहाँ जा कर के। तो ये मूवमेंट था आप लोगों का, जिसको दांडी मार्च भी बोलते हैं, या फिर आप लोगों का नमक सत्याग्रह भी बोलते हैं, या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन भी बोलते हैं। तो यही आप लोगों का जो दांडी से, जो दांडी में जाकर के यात्रा ये समाप्त की जाती है, 1930 में ये आंदोलन शुरू होता है। ऑप्शन बी इसका सही होगा। महात्मा गांधी जी को मलंग बाबा किसने कहा था? ये कहा था खान अब्दुल गफ्फार खान ने, जिन्हें पाकिस्तान का गांधी कहा जाता है। खान अब्दुल गफ्फार खान ने कहा था मलंग बाबा। और ये क्या करते थे, जो मूवमेंट महात्मा गांधी जी इस पार चलाते थे, वही मूवमेंट ये कहाँ पर चलाते थे? पाकिस्तान में, खान अब्दुल गफ्फार खान। महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? ये क्या, ये कहा था सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा महात्मा गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर पुकारा गया था। ऑप्शन सी इसका सही होगा। महात्मा गांधी को बापू किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को बापू कहा था हमारे जो प्रथम प्रधानमंत्री जी थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा महात्मा गांधी को बापू की उपाधि दी गई थी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। साबरमती आश्रम कहाँ पर है? तो ये अहमदाबाद में स्थित है, जहाँ से आप लोगों का दांडी मार्च शुरू होता है 12 मार्च 1930 से लेकर के 6 अप्रैल 1930 तक। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को किस जेल में बंदी बनाकर रखा गया था? तो किस जेल में? तो ये थी आप लोगों की आगा खान पैलेस पुणे में बंदी बनाकर रखा गया था। ऑप्शन बी इसका सही होगा। भारत में महात्मा गांधी का पहला आंदोलन था, तो कौन सा आंदोलन था? ये था आप लोग का चंपारण सत्याग्रह। कब हुआ था? 1917 में हुआ था। और ये चंपारण जगह पड़ती है, कहाँ पड़ती है? बिहार में पड़ती है। और बिहार के जो एक लोकल किसान थे रामचंद्र शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल के द्वारा इनको इनवाइट किया गया था, बुलाया गया था कि आइए और हमारा जो यहाँ पर जो तीन काठिया सिस्टम चल रहा है, नील की जो खेती तीन हिस्से पर उगानी ही होती है, तो उसके विरोध में इस आंदोलन को चलाया गया था, सत्याग्रह मूवमेंट 1917 फर्स्ट टाइम। और यहाँ पर इनका साथ दे रहे थे कौन? जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी इनके साथ थे यहाँ पर। ऑप्शन ए इसका सही होगा। सन उन्नीस सौ बयासी की फिल्म गांधी में महात्मा गांधी की का जो किरदार है वो किसने निभाया था? ये निभाया था बेन किंग्सले ने। ऑप्शन ए इसका सही होगा। नेक्स्ट आता है, महात्मा गांधी ने हरिजन नाम का साप्ताहिक पत्र कब प्रारंभ किया था? तो कब प्रारंभ किया था? ये किया था 1933 में। ऑप्शन सी इसका सही होगा। महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज नामक पुस्तक कब लिखी थी? तो ये पुस्तक लिखी गई थी 1909 में, यानी कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा नारा गांधी जी के द्वारा दिया गया था? तो करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन के समय दिया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा, करो या मरो, ऑप्शन सी इसका सही होगा। Man of the year Time magazine, जो टाइम मैगजीन होती है उसमें जो man of the year select किया जाता है, तो किस वर्ष ये खिताब गांधी जी को दिया गया था? तो ये दिया गया था डी, ऑप्शन डी 1930 में।
उसके बाद नेक्स्ट आता है, कौन सा वाक्य गांधी के राज्य संबंधी विचारों का प्रतिनिधित्व करता है? तो ऐसा कौन सा वाक्य है? तो उन्होंने बोला था राज्य एक अनावश्यक बुराई है, तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, महात्मा गांधी ने यह घोषणा कब की थी कि भारतवासी अपने राजनीतिक भाग्य का स्वयं निर्धारण करेंगे? तो ये घोषणा कब की गई थी? ये की गई थी 1922 में। ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किसने किया था? तो किसने विरोध किया था? ये किया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया गया था, जिन्हें फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो भारतीय संविधान है, उसका पिता कहा जाता है डॉक्टर अंबेडकर जी को। उसके बाद नेक्स्ट आता है, भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो ये हुए थे 1932 में। ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, गांधी जी ने निम्नलिखित में से किसे अजात शत्रु कहा था? तो अजात शत्रु किसे कहा था? तो ये कहा था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को गांधी जी ने अजात शत्रु कहा था। उसके बाद नेक्स्ट आता है, गांधी इरविन समझौते में निम्नलिखित में से कौन सी एक शर्त नहीं रखी गई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोकना चाहिए, ये भी शर्त थी। नमक कर को हटाना चाहिए, ये भी शर्त थी। खादी उत्पादन पर कर की निकासी, तो ये ऐसी कोई शर्त नहीं थी, तो ऑप्शन सी इसका सही होगा, खादी उत्पादन पर कर की निकासी। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है आप लोगों का, महात्मा गांधी ने वर्ष में नटाल कांग्रेस का गठन किया था। तो नटाल कांग्रेस जो साउथ अफ्रीका में गठित की गई थी महात्मा गांधी के द्वारा, तो ये गठित की गई थी 1894, ऑप्शन सी इसका सही होगा। इंडिया ऑफ माय ड्रीम पुस्तक किसके भाषणों एवं टिप्पणियों का संग्रह है? तो ये किसका संग्रह है? तो ये हमारे महात्मा गांधी जी का ही संग्रह है, ऑप्शन सी इसका सही होगा। नेक्स्ट आता है आप लोगों का, निम्न में से किन्हें प्यार से the grand old man of India कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को grand old man of India. उसके बाद आता है, असहयोग आंदोलन जो था आप लोगों का, ये किस वर्ष शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया गया था 1 अगस्त 1920 को, ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, दक्षिण अफ्रीका में उनकी एम्बुलेंस सेवाओं के लिए 1915 में लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा केसर हिंद से सम्मानित किया गया था। तो किसे सम्मानित किया गया था? तो ये सम्मानित किया गया था महात्मा गांधी जी के महात्मा गांधी जी को, ऑप्शन सी इसका सही होगा। 1917 में महात्मा गांधी ने किसके समर्थन में गुजरात के खेड़ा जिले में सत्याग्रह का आयोजन किया था? तो किसके समर्थन में? तो ये था आप लोगों का किसान जो फसल नहीं होने से एक प्लेग महामारी प्रभावित हुई थी, तो वहाँ पर आप लोगों का खेड़ा एक जगह पड़ती है गुजरात में, वहाँ पर एक आंदोलन चलाया गया था। ये 1918 में चलाया गया था गुजरात के खेड़ा में, 17 में आप लोगों का चंपारण में चलाया गया था। तो ऑप्शन डी इसका सही होगा। सभी राष्ट्रों के लिए एक झंडा अनिवार्य है, लाखों लोगों ने इसके लिए जान दी है। तो ये शब्द किसके हैं? तो ये शब्द आप लोगों के मैडम भिकाजी कामा के, ऑप्शन बी इसका सही होगा। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था आप लोगों का 1942 में, तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है, भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो ये हुए थे 1932 में, ऑप्शन बी इसका सही होगा। नेक्स्ट आता है 1884 में भारत के किस ब्रिटिश वायसराय को इल्बर्ट बिल के साथ संबंधित किया जाता है? तो इल्बर्ट बिल आया था आप लोगों का 1884 में, और उस समय जो वायसराय हुआ करते थे ये हुआ हुआ करते थे रिपन। ऑप्शन ए इसका सही होगा। खुदरो विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो ये जो खुदरो विद्रोह है ये हुआ था आप लोगों का 1817 में, 1817 में। उसके बाद नेक्स्ट आता है शीश महल पटियाला का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये निर्माण करवाया गया था महाराजा नरेंद्र सिंह के द्वारा। ऑप्शन सी इसका सही होगा। उसके बाद आता है निम्नलिखित में से किसने दलित वर्ग संघ की स्थापना की थी? तो ये जो दलित वर्ग संघ है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ऑप्शन सी इसका सही होगा। पूना समझौता जो 1932 में हुआ था किस किस के बीच हुआ था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी एंड mahatma gandhi जी के बीच हुआ था आप लोगों का पूना समझौता। तृतीय गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था आप लोगों का 1932 में। तीन आप लोगों के गोलमेज सम्मेलन होते हैं और दूसरे में महात्मा गांधी जी पार्टिसिपेट करते हैं। नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना किस भारतीय ने की थी? तो ये की थी महात्मा गांधी जी के द्वारा अट्ठारह सौ चौरानवे में। उसके बाद नेक्स्ट आता महात्मा गांधी ने नटाल कांग्रेस का, का गठन कब किया था? तो 1894 में किया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का राजघाट किसकी समाधि स्थल है? तो यह है महात्मा गांधी जी की। ऑप्शन बी इसका सही होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है आप लोगों का, लंदन में पहला गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था वो किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था आप लोगों का 1930 में। ऑप्शन डी इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, महात्मा गांधी तथा मोहम्मद अली जिन्ना दोनों के मार्गदर्शक थे। तो ये कौन थे? ये थे गोपाल कृष्ण गोखले जी, जिन्हें महात्मा गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु बोला जाता है। ऑप्शन ए इसका सही होगा। 1915 के किस महीने में महात्मा गांधी नस्लवादी शासन के विरुद्ध अपने सफल आंदोलन के बाद भारत लौटे थे? तो कब लौटे थे? ये लौटे थे आप लोग के जनवरी में, 9 जनवरी 1915 को। ऑप्शन सी इसका सही होगा। मोहनदास करमचंद गांधी विदेश में दो दशक रहने के बाद किस वर्ष भारत लौटे थे? तो 1915 में वो भारत लौटे थे। ऑप्शन बी इसका सही होगा। सी चक्रवर्ती राजगोपालचारी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? तो इन्होंने किया था तमिलनाडु में। ऑप्शन बी इसका सही होगा। निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी से भारत कोकिला नाम जो है ये अर्जित किया था? तो भारत कोकिला की जो उपाधि है महात्मा गांधी ने किसे दी थी? तो ये दी थी सरोजिनी नायडू ने, सरोजिनी नायडू को। और इन्होंने 1925 में जो सेशन हुआ था आप लोगों का उसकी अध्यक्षता की थी और ये पहली भारतीय थी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, पहली महिला थी 1925 में सरोजिनी नायडू के द्वारा। ऑप्शन ए इसका सही होगा। चंपारण सत्याग्रह निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ था? तो 1917 में हुआ था। रामचंद्र शुक्ल जो थे, रामकुमार शुक्ल, वो इसके जिन्होंने गांधी जी को इन्वाइट किया था चंपारण में आने के लिए। ये ये नील जो आप लोगों का नील विद्रोह था उसके खिलाफ चलाया गया था। जो नील की खेती की जाती थी तीन बटा बीस, तीन खाटिया सिस्टम जो था उसको ख़त्म किया गया था इसके बाद अंग्रेजों ने। ऑप्शन सी इसका सही होगा। दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था ब्रिटेन में। ऑप्शन सी इसका सही होगा।
1931 के गांधी इरविन समझौते का क्या परिणाम था? तो क्या परिणाम था? भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव को निष्पक्ष परीक्षण दिया जाना था। भारतीय चुनाव को घोषणा की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बंगाल के शांतिपूर्ण विभाजन पर सहमत हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सभी नागरिक आंदोलन को समाप्त करने के लिए सहमत हो गई थी। तो ऑप्शन डी इसका सही होगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पर। गांधी जी ने प्रसिद्ध करो या मरो का नारा जो था ये किस वर्ष दिया था? तो ये दिया था इन्होंने 8 अगस्त 1942 को Gwalior tank, Maharashtra. Option D इसका सही होगा। महात्मा गांधी ने 1903 में दक्षिण अफ्रीका में किस अखबार की स्थापना की थी? तो ये की थी इन्होंने इंडियन ओपिनियन। तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह जो था ये ये कब चलाया गया था? तो 1906 में चलाया गया था सत्याग्रह आंदोलन पहली बार महात्मा गांधी जी के द्वारा साउथ अफ्रीका में 1906। ऑप्शन सी इसका सही होगा। वर्ष 1917 में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों के लिए सत्याग्रह का आयोजन किया था। सत्याग्रह की मांग क्या थी? राजस्व संग्रह में छूट, सिंचाई सुविधाओं में सुधार, बेहतर गुणवत्ता वाले बीज, एक स्वास्थ्य केंद्र। तो ऑप्शन ए इसका सही होगा, कर में छूट। उसके बाद अब लोग अब हम लोग देखेंगे वन लाइनर क्वेश्चन। तो अब सारे वन लाइनर देख लेते हैं। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर को हुआ था। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दी थी। और उसके बाद गांधी जी ने दांडी यात्रा कहाँ से शुरू की थी? तो अहमदाबाद साबरमती आश्रम से। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी था। और साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने कहाँ पर की थी? अहमदाबाद में 1917 में की थी। गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले जी थे। और गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से कब लौटे थे? तो 1915 में लौटे थे। महात्मा गांधी को अर्धनंगन फकीर जो था ये किसने कहा था? तो विंस्टन चर्चिल ने कहा था। और असहयोग आंदोलन का प्रारंभ 1920 में किसने किया था? महात्मा गांधी ने। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान महात्मा गांधी को कहा क्या गया था? तो इनको रिक्रूटिंग सर्जेंट कहा गया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम प्रयोग किसने राष्ट्रपति कहकर पुकारा था? सुभाष चंद्र बोस जी ने महात्मा गांधी को सर्वपहले राष्ट्रपिता कहकर पुकारा था। भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने दिया था। और महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के हथियार का सर्वप्रथम उपयोग 1906 में साउथ अफ्रीका में किया था। महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह सबसे पहले कहाँ पर किया था? 1917 में मजदूरों का जो कम वेतन दिए जाने के विरुद्ध में। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को अपना अस्त्र बनाया था? तो यह था आप लोगों का अहमदाबाद आंदोलन 1918। गांधी जी के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के आंदोलन का लक्ष्य क्या था? कुटीर उद्योगों का प्रोत्साहन, जो हमारे खुद के थे, देशी थे। महात्मा गांधी के सत्याग्रह का प्रमुख अस्त्र क्या था? अहिंसा था। भारत छोड़ो प्रस्तावित होने के बाद गांधी जी को कैद करके कहाँ रखा गया था? तो आगा खां पैलेस पुणे में। और गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपनी साबरमती आश्रम में ठहराया था वो कौन थे? वेब मिलर थे। मोस्ट इंपोर्टेंट है। गांधी जी के नाम सत, जो के साथ महात्मा कब जोड़ा गया? तो चंपारण सत्याग्रह के दौरान इनके नाम के आगे महात्मा जोड़ा गया था। यंग इंडिया पत्रिका शुरुआत सर्वप्रथम संग्राम के दौरान किसने की थी? तो इसकी शुरुआत की थी महात्मा गांधी जी के द्वारा। तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में कब स्वीकार किया गया था? तो लाहौर सेशन में।
नमक सत्याग्रह 1930 में और महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? 1930 में। अंत्योदय का विचार किसने दिया था? तो ये दिया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। गांधी जी के सबसे महत्वपूर्ण शिक्षाएं निम्नलिखित में से कौन सी थी? सत्य और अहिंसा। गांधी जी किस उद्योग के समर्पक समर्थक थे? भारत का पूर्ण स्वराज और कुटीर उद्योग। महात्मा गांधी के नमक सत्याग्रह का मुख्य लक्ष्य क्या था? तो यह था भारत के लिए पूर्ण स्वराज। और किस आंदोलन की विफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाई गई थी? तो असहयोग आंदोलन। मोहनदास करमचंद गांधी की माता का नाम क्या था? पुतलीबाई। उसके बाद नेक्स्ट आता चित्तरंजन दास मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना कब की थी? एक जनवरी 1923 को। गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो सरोजनी नायडू ने किया था, सरोजनी ने। और ये रेलवे का क्वेश्चन है। नमक कानून के उल्लंघन में गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया था, उसका नाम सविनय अवज्ञा आंदोलन था। गांधी जी का जो प्रिय गीत है वैष्णव जन तो, तो इसके रचयिता कौन थे? तो नरसिंह मेहता। उसके बाद आता है किसने कहा था कि स्वाद का वास्तविक स्थान जीवा नहीं बल्कि मन है, तो ये क्या, ये बोला था महात्मा गांधी जी के द्वारा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पर। गांधी जी को दांडी यात्रा किसका उदाहरण है? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का। और गांधी जी के सत्याग्रह का किन्हीं दो से, किन दो से जुड़ा हुआ वो क्या है? सत्य और अहिंसा। सत्य परम तत्व है और वह ईश्वर है, यह किसने कहा था? महात्मा गांधी जी ने कहा था। भारत की कोकिला किसने, किसे बोलते हैं? सरोजिनी नायडू को। और महात्मा गांधी ने उपाधि दी थी सरोजिनी नायडू को, जिन्होंने 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहले अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली महिला है। गांधी को क्या माना जाता है? तो दार्शनिक अराजकतावादी। करो या मारा का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। और गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा है? तो भगवत गीता को इन्होंने अपनी माता की उपाधि दी है। किस समाचार पत्र का संपादन गांधी जी ने किया था? तो सर्वोदय। गांधी जी द्वारा 1933 तक संपादित समाचार पत्र का नाम क्या था? यंग इंडिया था। कौन यंग इंडिया और हरिजन के संपादक थे? तो ये थे महात्मा गांधी जी। उसके बाद नेक्स्ट आता है गांधी जी के सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? Indian opinion. भारत में महात्मा गांधी के प्रथम सत्याग्रह कहाँ हुआ था? चंपारण में। अंत्योदय का विचार किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दी थी। भारत में स्वतंत्रता के समय करो मना का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने पर गांधी जी को कैद पर कहाँ रखा गया था? आगा खान पैलेस पुणे में। महात्मा गांधी द्वारा शुरू की गई संपादित पत्रिका का नाम क्या था? Young India. Mahatma Gandhi किसकी कृतियों से अत्यधिक प्रभावित थे? तो लियो टोलस्टॉय। 1919 में गांधी जी ने सत्याग्रह सभा का आयोजन में किसका विरोध किया था? तो रोलेट एक्ट का। महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया था? दक्षिण अफ्रीका में 1906 में। चंपारण संघर्ष के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन कौन शामिल थे? तो राजेंद्र प्रसाद जी थे और अनुग्रह नारायण सिंह जी थे। कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? 1942 में। नमक सत्याग्रह एवं दांडी यात्रा पर सरकार की तात्कालिक प्रतिक्रिया क्या थी? इसे गंभीरता से नहीं लिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो मुंबई के गवालिया टैंक से शुरू हुआ था। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए सर्वप्रथम किसे चुना था? तो इन्होंने चुना था विनोबा भावे जी को।
भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में प्रारंभ हुआ था। गांधी जी ने किस आंदोलन को चोरा चोरी कांड के बाद वापस ले लिया था? तो ये था आप लोगों का असहयोग आंदोलन। गांधी जी ने किस सिद्धांत या युक्ति के माध्यम से आर्थिक असमानताओं को दूर करने का प्रयास किया था? तो यह था न्याय साधरिता, ट्रस्टशिप। महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग होकर एक अमूल परिवर्त परिवर्तवादी आंदोलन जिसका नाम था आत्मसम्मान आंदोलन, यह किसने चलाया था? ये चलाया था रामास्वामी नायर ने। मोस्ट इंपोर्टेंट है आत्मसम्मान आंदोलन। गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने किस वर्ष की थी? 1917 में अहमदाबाद में की थी। गांधी जी की रचनाओं से प्रभावित थे तो ये कौन थे, किसकी रचनाओं से? तो लियो टोलस्टॉय। महात्मा गांधी ने अपने सत्याग्रह की क्रिया विधि सबसे पहले कहाँ प्रयुक्त की थी? दक्षिण अफ्रीका में। गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका से मिलने कौन गया था गांधी जी से? तो ये गए थे गोपाल कृष्ण गोखले जी, जिन्हें गांधी जी का राजनीतिक गुरु बोला जाता है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले जी। गांधी जी ने सत्याग्रह 1919 में स्टार्ट किया था। महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो ये किया था उन्होंने साबरमती आश्रम से। उसके बाद नेक्स्ट आता है गांधी जी किसके गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे? आर्थिक स्वतंत्रता का। महात्मा गांधी के अनुसार संसार में सबसे शक्तिशाली बल कौन सा होता है? तो वीर की अहिंसा का बल होता है। मीन्स वीर की अहिंसा मतलब वो वो उसके लिए कैपेबल तो है लेकिन हिंसा नहीं करेगा। जैसे एक स्लोगन जो एक कहावत आती है, क्षमा क्षोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसका क्या जो एकदम सरल हो। बाकी समझने वाले समझ जाएंगे। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ के लिए कौन सा मुख्य कारण था? तो यह था क्रिप्स मिशन की विफलता। भारत छोड़ो आंदोलन में किस महीने शुरू किया गया था? तो अगस्त में शुरू किया गया था। इसको अगस्त क्रांति भी बोलते हैं। गांधी जी जब दक्षिण अफ्रीका में थे तो उनके द्वारा प्रकाशित क्या किया गया था? तो वो था आप लोगों का इंडियन ओपिनियन नाम की मैगजीन। बिहार के किस नेता ने गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया था? चंपारण 1917 में बिहार में तीन काठिया पद्धति को समाप्त किया गया था। और ये भी पूछा जाता है कि भारत के पहले राष्ट्रपति किस राज्य से थे? तो वो बिहार से थे। दांडी यात्रा कब शुरू की गई थी? 1930 में। असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया था? 1920 में। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेज मित्र कौन थे? तो ये थे चार्ली एंड्रूज। महात्मा गांधी का मानना था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भागीदारी किसका उल्लंघन होगा? अहिंसा का। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो ये चर्चिल था। महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया था? तो गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ अपने आंदोलन से भारतीय मुसलमान का सहयोग प्राप्त करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने खिलाफत जो आंदोलन था उसका समर्थन किया था। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो 9 अगस्त 1942 को। गांधी नेक्स्ट आता है आप लोगों का, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? तो ये किया था 1920 में। उसके बाद चंपारण नील आंदोलन के राष्ट्रीय नेता कौन थे? महात्मा गांधी जी। सरोजिनी नायडू को नाइटेंगल ऑफ इंडिया की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी जी ने। धरती सभी लालच के लिए नहीं बल्कि सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति पर्याप्त साधन उपलब्ध कराती है, यह कथन किसका था? तो यह कथन था महात्मा गांधी जी का। अब महात्मा गांधी के कुछ प्रमुख आंदोलन देख लेते हैं। उन्नीस सौ सत्रह में चलाया गया था चंपारण आंदोलन, 1918 में चलाया गया था खेड़ा आंदोलन, 1919 में चलाया गया था खिलाफत आंदोलन और 1920 में चलाया गया था असहयोग आंदोलन, 1930 में चलाया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन और 1942 में चलाया गया था भारत छोड़ो आंदोलन।
उसके बाद गांधी जी की कुछ किताबें, आत्मकथा है, मेरी जीवन कथा है, बापू की सीख, मेरे सपने का भारत, सपनों का भारत, संक्षिप्त आत्मकथा, राम नाम, गीता बोध, हिंद स्वराज, दक्षिण अफ्रीका के सत्याग्रह का इतिहास, the story of my experiment with truth, ये महात्मा गांधी जी की कुछ किताबें हैं। और महात्मा गांधी का जो अंतिम दिन था वो था तीस जनवरी 1948 at the age of 78, तो ये शहीद हो गए थे। और नथुराम गोडसे के द्वारा महात्मा गांधी जी को गोली मारी गई थी जब ये दिल्ली के बिरला हाउस में प्रे कर रहे थे, तो शाम को पाँच बजे के आसपास इनको तीन गोली मारी गई थी इनके सीने में, जिससे महात्मा गांधी जी की मृत्यु हुई। और अंतिम समय पर उनके होठों पर एक ही शब्द था, हे राम। तो क्या शब्द था हे राम, ये भी पूछा जाता है। और उनकी आत्मा शरीर से निकलकर परमात्मा में मिल गई। तो ऐसे महान भारतीय राष्ट्रपिता को सत सत नमन। तो ये इनका पूरा इतिहास था। और बाकी तो इसका अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए है तो पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप में। तो ये एक मेरे द्वारा एक प्रयास किया गया था कि आज महात्मा गांधी की जयंती पर आप लोगों के लिए एक वीडियो लाया जाए जिसमें महात्मा गांधी की पूरा इतिहास कवर किया जाए और जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने ऑलमोस्ट कवर कर दिए हैं। आई होप अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी तो आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा और आज शेयर जरूर करिएगा ताकि हर एक एस्पिरेंट, चाहे वो तैयारी कर रहा हो चाहे नहीं कर रहा हो, उसको भी महात्मा गांधी के बारे में जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको पता चले। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.